नमस्कार दोस्तों, मैं अखिलेश चौहान यूट्यूब ghazipur funter चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों दोस्तों हम आज आपको बताने जा रहे हैं delhi police के हेड कांस्टेबल भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, delhi police ने 22 दिसंबर 2019 को 12 बजे दोस्तों ये पोस्ट रिलीज़ की है, जिसमें कि दोस्तों आप लोग को ये फॉर्म हेड कांस्टेबल यानी कि assistant wireless operator and tele printer operator recruitment 2019 की भर्ती है दोस्तों। यानी कि आपको वायरलेस ऑपरेटर की ये भर्ती है और टेली प्रिंटर की भर्ती है। दोस्तों इसमें क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या आपकी योग्यता होनी चाहिए, सबसे पहले हम यहाँ बात कर लेते हैं दोस्तों आपकी एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको कितना आवेदन फॉर्म में जो पैसा लगेगा कितना आपको भरना है। तो दोस्तों जनरल ओबीसी और जो कि ईडब्ल्यूएस के लिए दोस्तों सौ रुपया रखा गया है। ईडब्ल्यूएस का मतलब दोस्तों जो सामान्य वर्ग के जो आर्थिक कमज़ोर लोग हैं उन लोग के लिए भी सौ रुपया रखा गया है, यानी कि जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। और एस सी एस टी के लिए दोस्तों कोई फीस नहीं है, फीमेल कैंडिडेट के लिए भी कोई फीस नहीं है। दोस्तों ये इम्पोर्टेंट डेट यहाँ पे दिया गया है कि इस दिन से ऑनलाइन आवेदन होगा। चूँकि आज 22 दिसंबर है दोस्तों और ये ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 28 दिसंबर 2019 से, और रजिस्ट्रेशन का दोस्त दोस्तों लास्ट डेट दिया गया है 27 जनवरी 2020, यानी कि 28 दिसंबर से ये भर्ती चालू होगी और 27 जनवरी 2020 तक चलेगी। और इसका पेमेंट का दोस्तों लास्ट डेट दिया गया है 27 जनवरी 2020, यानी कि जिस दिन इसका अंतिम तिथि होगा दोस्तों उसी दिन इसका फीस का पेमेंट का भी लास्ट डेट होगा। अब यहाँ बात कर लेते हैं कि आप फीस कैसे जमा करेंगे, जो एग्जामिनेशन फ़ीस होगा दोस्तों। अगर आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं, डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं, तो उसके थ्रू आप अपना फ़ीस डेबिट करा सकते हैं। अगर आप ई चालान के माध्यम से चाहेंगे तो भी हो सकता है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें उम्र क्या होनी चाहिए आपकी, तो यहाँ पे दिया गया दोस्तों एक सात दो हज़ार उन्नीस को आपका उम्र मिनिमम अट्ठारह से और मैक्सिमम सत्ताईस वर्ष के होने चाहिए, यानी कि जब जो कि आपकी एज काउंट की जाएगी दोस्तों एक सात दो हज़ार उन्नीस से आपका एज काउंट होगा, यानी कि एज जिस दिन काउंट होगा उस दिन आपको अट्ठारह साल या सत्ताईस साल के होने चाहिए। अब बात कर लें दोस्तों इसमें आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, क्या योग्यता होनी चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो अभ्यर्थी कक्षा बारहवीं पास हैं, साइंस मैथ साइंस और मैथ के साथ दोस्तों वो लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, बशर्ते इंग्लिश में दोस्तों आपका जो वर्ड टाइपिंग स्पीड होना चाहिए एक हज़ार की इम्प्रेशन इन पंद्रह मिनट, यानी कि पंद्रह मिनट में दोस्तों आपको एक हज़ार की का जो इम्प्रेशन हो वो देना होगा आपको, यानी कि उतना वर्ड आपको टाइप करना होगा। अब बात कर लें दोस्तों कितना vacancy दिया गया है यहाँ पे, तो टोटल vacancy दोस्तों छः सौ उनचास पोस्ट है, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों six hundred and forty nine post के लिए दोस्तों ये ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है। और यहाँ बात कर लेते हैं, यहाँ पे पोस्ट नेम दिया गया दोस्तों हेड कांस्टेबल ऑपरेटर, यानी कि दोस्तों हेड कांस्टेबल ऑपरेटर का ये पोस्ट है।
अब आगे चलते हैं दोस्तों, टोटल पोस्ट कितना है, छः सौ उनचास पोस्ट है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कैटेगरी वाइज vacancy डिटेल, यानी कि कौन से कैटेगरी में कितना vacancy है। तो यहाँ पे दोस्तों दिया गया है मेल के लिए दोस्तों जनरल जो कि सामान्य वर्ग है उनके लिए एक सौ उनचास पोस्ट है और आर्थिक रूप से जो कमज़ोर सामान्य वर्ग है उनके लिए चौवालीस सीट है दोस्तों। और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दोस्तों एक सौ तीन पोस्ट है, एस टी के लिए पचपन और एस सी के लिए दोस्तों चौरासी सीट दिया गया है। टोटल दोस्तों यहाँ पे कैलकुलेट करने के बाद चार सौ पैंतीस पोस्ट हो रहे हैं। और वहीं फीमेल की बात कर लेते हैं, जो सामान्य वर्ग की महिलाएं हैं उनके लिए चौहत्तर सीट है। जो सामान्य वर्ग में जो आर्थिक रूप से कमज़ोर महिलाएं हैं उनके लिए इक्कीस सीटें हैं दोस्तों। और ओबीसी के लिए पचास सीटें हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए दोस्तों, और एससी के लिए बयालीस, एसटी के लिए सत्ताईस। टोटल मिला के दोस्तों यहाँ होता है दो सौ चौदह। और कैलकुलेट करने पर दोस्तों छः सौ उनचास पोस्ट टोटल है महिला और पुरुष मिला के। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपकी शारीरिक योग्यता क्या होनी चाहिए, यानी कि फिजिकल एलिजिबिलिटी डिटेल्स दिया गया दोस्तों। तो यहाँ पे हाइट दिया गया दोस्तों, जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए, यानी पुरुष अभ्यर्थी के लिए उनका हाइट होना चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और चेस्ट होना चाहिए अठहत्तर से बयासी सेंटीमीटर, यानी कि पाँच सेंटीमीटर आपका फुला होना चाहिए दोस्तों। और रनिंग क्या करना है दोस्तों, सोलह सौ मीटर, यानी कि एक मील दौड़ना है सात मिनट के अंदर। सोलह सौ मीटर रनिंग करना है दोस्तों आपको सात मिनट के अंदर। लॉन्ग जंप दिया गया दोस्तों बारह फीट छः इंच आपको लॉन्ग जंप कूदना है। और हाई जंप दिया गया दोस्तों तीन फीट छः इंच। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों महिला कैंडिडेट के लिए यहाँ पे उनकी हाइट होनी चाहिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। और यहाँ पे दिया गया दोस्तों चेस्ट कोई बार नहीं है और उनको दौड़ना कितना है पाँच मिनट में आठ सौ मीटर और नाइन फीट का दोस्तों उनका लॉन्ग जंप होगा और, और जो है कि हाई जंप होगा तीन तीन फीट का दोस्तों। और ये एप्लीकेशन ऑनलाइन स्टार्ट होने जा रहा है, लिंक एक्टिवेट होगा दोस्तों अट्ठाईस बारह दो हज़ार उन्नीस को, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया स्टार्टिंग में। और इसका नोटिफिकेशन आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। नोटिफिकेशन एक्टिवेट होगा दोस्तों अट्ठाईस बारह दो हज़ार उन्नीस को ही। जिस दिन vacancy का ऑनलाइन अप्लाई होगा उसी दिन इसका नोटिफिकेशन भी चालू हो जाएगा दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के लिए, तो यहाँ से क्लिक करके हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो दोस्तों हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ा सा नेट वीक चल रहा है, तो कोशिश करते हैं दोस्तों कि ये हो जाए। धीरे धीरे दोस्तों ये सर्च कर रहा है। तो दोस्तों इसका आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इसका ऑफिशियल जो है कि वेबसाइट खुल चुका है, nuclear fuel complex government of India department of energy. तो दोस्तों आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो हमें आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट की जाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको सारी डिटेल्स यहाँ बता दिया है कि आपको क्या क्या करना है। दिल्ली पुलिस जो कि डीपी है, हेड कांस्टेबल असिस्टेंट वायरलेस के लिए जो पोस्ट आया है दोस्तों। दोस्तों आज ही ये पोस्ट रिलीज हुआ है बाईस दिसंबर को। तो इस फार्म को दोस्तों आप लोग समय रहते भर लीजिएगा और अपने दोस्त मित्र को भी बता दीजिएगा कि इस फार्म को लोग डाल लें। जो लोग प्रयासरत हैं, परिश्रम कर रहे हैं, कोचिंग में जाके कोचिंग कर रहे हैं, रोज़ दौड़ लगा रहे हैं। दोस्तों मैं आप लोग से यही चाहूँगा कि उन लोगों को बताइए कि delhi police head constable wireless operator का फॉर्म आ चुका है, वो लोग इसको भरें। दोस्तों हमारा काम बस ये है कि आप लोग केवल मार्गदर्शन करना है दोस्तों। अपने दोस्त मित्रों को आप बता दीजिएगा दोस्तों कि इस फॉर्म को डाल लें। और जो नए यूजर मेरा चैनल देख रहे हैं दोस्तों, उनसे मैं अनुरोध करूंगा कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा लें दोस्तों, ताकि कोई भी वैकेंसी आगे आती है तो मैं उसके विषय में आपको बता सकूं और आप लोग उस फॉर्म को डाल सकें दोस्तों। तो मेरे चैनल को कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर से दबा दबा दीजिएगा दोस्तों। जय हिंद, धन्यवाद।